ओम शांति। आज के भागदौड़ भरी जिंदगी में हम चाहते तो हैं कि हमारा परिवार बहुत आगे बढ़े, हमारे बच्चे हमारा परिवार का बहुत नाम रोशन करें, लेकिन कई बार हम जब सामाजिक रूप से कई कार्यक्रमों में हम एक साथ आते हैं और हमारे बच्चों की या हमारे साथियों की कुछ ऐसी हरकतें देखते हैं तो हमें लगता है कि नहीं, कहीं कुछ कमी रह गई है। आज की हम ये कहानी जो आपको बताने जा रहे हैं, ये एक वैल्यू बेस्ड कहानी है, एक नैतिकता की कहानी है। संतुष्टता का जीवन, जीवन में संतुष्टता की क्या महत्व है, क्या वैल्यू है, आज हम इस कहानी से सुनते हैं। एक पंडित था, वो शहर के बाहर अपने परिवार को लेकर रहता था। एक दिन वो पंडित शहर में जा रहा था तो उसकी पत्नी आकर उन्हें कहती है कि पंडित जी, आज घर में सिर्फ मुट्ठी भर चावल ही है, इसके अलावा कोई अनाज नहीं है जिसकी वजह से मैं आपको भोजन अच्छे से बना पाऊँ। अगर अनाज नहीं आएगा तो हमें सिर्फ एक मुट्ठी चावल पे अपना गुजारा करना पड़ेगा। पंडित जी बहुत निश्चिंत थे उनकी बात सुनने के बाद, और उन्होंने इधर उधर देखते हुए उनके पत्नी को कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं, जो है हम काम उसी में चला लेंगे। वो बाहर निकल गए और शाम को जब अपना कार्य संपन्न करके जब वो घर में आए, तब उन्होंने पत्नी को कहा कि अब मैं हाथ मुंह धोकर आता हूँ, हम भोजन करते हैं। तो देखा कि केले के पत्ते में सिर्फ एक मुट्ठी भर चावल के कुछ चावल के दाने थे और इमली के कुछ पत्ते थे उबाले हुए रखे हुए। तो पंडित जी ने उसे चखा और पूछा कि ये साग किस चीज का बना है? तो उनकी धर्मपत्नी ने कहा कि बाहर जो इमली का पेड़ लगा है, ये साग उसी चीज का बना हुआ है, बस हमारे पास और कुछ था नहीं तो हमें अब इसी से गुजारा करना पड़ेगा। तो पंडित जी बेहद निश्चिंत होकर और मुस्कुराकर बोले कि अरे वाह, ये साग इतना सुंदर लग रहा है, अगर हमें पहले पता होता तो हम इससे इस इससे इससे पहले भी बना चुके होते। तो पंडित जी ने कहा कि अब तो हमें पूरे छः सात महीने कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, इस साग से हमारा दो टाइम का गुजारा अच्छे से हो जाएगा। तो पत्नी भी उनकी बात सुनकर बहुत संतुष्ट हुई। पंडित जी का जबकि शहर में बहुत नाम था, तो उनकी गरीबी का समाचार उड़ते उड़ते महाराज तक पहुंचा, उस शहर के राजा तक पहुंचा। तो उस शहर के राजा ने अपने सेनापति को आदेश दिया कि पंडित जी बहुत विद्वान है, बहुत मैं उनकी गरिमा सुनता हूँ, महिमा सुनता हूँ, मैं बहुत सम्मान करता हूँ उनका। तो मेरी तरफ से ये संदेशा भेज दीजिए कि पंडित जी को कहिए कि आप शहर में आकर रहिए, शहर में आकर हम सबके बीच रहिए, तो हम आपको कुछ अच्छा खासा कारोबार देंगे जिससे आपकी आर्थिक मंदी दूर हो जाएगी। पंडित जी के पास सेनापति पूरी सेना के साथ ये समाचार लेकर पहुंचे। तो पंडित जी ने बहुत प्यार से उनका आदर किया, उनको जलपान कराया और उसके पश्चात बड़ी विनम्रता से उन्होंने कहा कि महाराज को कहिए हम यही रहेंगे, हम यहाँ से शहर में नहीं आएंगे। तो सेनापति उनका समाचार लेकर महाराज के पास पहुंचा। महाराज को बहुत उत्सुकता हुई और इच्छा भी हुई कि ऐसी क्या वजह है जो पंडित जी आना ही नहीं चाह रहे हैं शहर में। इतनी गरीबी होने के बाद, इतनी आर्थिक मंदी होने के बाद, भोजन के लिए पर्याप्त अन्न न होने के बावजूद भी वो शहर में ही, शहर के बाहर ही क्यों रहना चाहते हैं, उस झोपड़ी में ही क्यों रहना चाहते हैं। तो ये बात, इस बात के पीछे का कारण जानने के लिए महाराज उस पंडित जी के घर तीसरे दिन पहुंचे। महाराज को आते देख पंडित जी बहुत खुश हुए। पंडित जी को लगा कि मैं तो भाग्यवान हूँ, मेरे घर तो इस शहर का स्वयं राजा, इस शहर का पालनहार मेरे घर पहुंचा है। बहुत उसको सम्मान दिया उन्होंने, बहुत प्यार से उनको आसन लगाया, उनको बिठाया और काफी देर तक इधर उधर की बातें करते रहे। महाराज अंदर में बहुत उत्सुक थे पूछने के लिए, वो कारण जानने के लिए कि ये शहर में आकर क्यों नहीं बस रहे हैं, परंतु वो पूछ नहीं पा रहे थे। फिर उन्होंने ऐसे ही पूछा बात बात में कि पंडित जी, हमने आपको समाचार भिजवाया था, हमने आपको कहा था कि आकर आप शहर में बसिए, आपने क्यों मना कर दिया, आप आए क्यों नहीं? तो पंडित जी ने बड़े गंभीरता से और मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि इस वज-, इसका कारण तो हमारी धर्मपत्नी ही जाने, हमें नहीं पता कि हम क्यों नहीं आए। आप उन्हीं से पूछ सकते हैं या किसी से पूछवा सकते हैं। महाराज के साथ उनकी महारानी भी आई हुई थी, धर्मपत्नी भी आई हुई थी। तो महाराज ने अपनी धर्मपत्नी को इशारा किया कि तुम जाओ और तुम पूछो कि क्यों नहीं आना चाहती है वो शहर में। तो उनकी धर्मपत्नी ने पंडित जी की धर्मपत्नी से पूछा कि बहन, ऐसी क्या वजह है, ऐसा क्या कारण है कि तु इतनी आर्थिक मंदी होने के बाद भी तुम शहर में नहीं आना चाहते हो, वहां बसना नहीं चाहते हो, क्या वजह हो सकती है? तो पंडित जी की धर्मपत्नी ने बहुत ही सुंदर जवाब दिया। उन्होंने कहा, बहन आप मेरे कपड़े देख रहे हैं, ये इतने भी फटे नहीं हैं कि इन्हें मैं यूज ना कर सकूं। फिर किचन में दूर एक मटका रखा हुआ था मिट्टी का, उसके तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि महारानी आप वो मटका देख रहे हैं, ये इतने, इसको तो एक भी छेद नहीं है, मतलब हम इसमें पर्याप्त पानी भर सकते हैं। फिर उनका हाथ पकड़ के वो घर के बाहर आंगन में ले गई।
और फिर उनको कहा, महारानी आप ये पेड़ देख रहे हैं, ये तो वर्षों तक ऐसा ही हरा भरा रहेगा, तो हमारे साग और चावल का इंतजाम तो प्रकृति ने और परमात्मा ने अपने आप कर दिया है। तो महारानी उसके चेहरे पर जो संतोष था, जो संतुष्टता थी, उसके देखकर बहुत आश्चर्यचकित हुई और उन्हें एक सुखद अनुभव भी हुआ। इस कहानी से हम ये सीख ले सकते हैं कि हमारे पास जो कुछ भी है उसमें हमें संतुष्ट रहना चाहिए। ओम शांति।